Leaps का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में समझ लेते हैं। Leaps का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो लीप का प्लूरल यानी कि बहुवचन होता है Leaps, और लीप का अर्थ होता है उछाल, कूद या छलांग। तो एक से ज़्यादा उछालों को, कूदों को या छलांगों को हम Leaps कह सकते हैं। इसके अलावा लीप का इस्तेमाल वर्ब के रूप में भी किया जाता है। तो वर्ब के रूप में लीप का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग उसके साथ एस लगाते हैं, जिससे Leaps बनता है। और Leaps का अर्थ होता है लीप करता है या करती है। और लीप करने का मतलब होता है उछलना, कूदना, फांदना, लांघना, छलांग मारना, छलांग लगाना या बढ़ोतरी होना। तो Leaps का मतलब हुआ कि उछलता है या उछलती है, कूदता है या कूदती है, फांदता है या फांदती है, या इसी तरीके से बढ़ोतरी होती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने तीन छलांगों में बगीचे को पार किया, तो आप कहेंगे he crossed the garden in three leaps, he crossed the garden in three leaps. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह हमेशा बिस्तर से छलांग लगाता है, तो आप कहेंगे he always leaps from the bed, he always leaps from the bed. या अगर आप ये कहना चाहें कि जॉन हमेशा बिस्तर पर कूदता है, तो आप कहेंगे John always leaps on the bed, John always leaps on the bed. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।